नमस्ते, मैं हूं प्रदीप शुक्ला, स्वागत है आपका अपने चैनल स्टडी विद प्रदीप पे। दोस्तों, आज बात करेंगे हम इलाहाबाद हाई कोर्ट समूह का का कट ऑफ कितना जा सकता है, जाने कितनी हो सकती मेरिट, क्यों बढ़ सकती मेरिट, इस सब की जानकारी मैं बताऊंगा। मेरिट कुछ बढ़ सकती है इस बार पिछली बार की तुलना में। सत्य और सटीक एकदम जानकारी आपको देंगे हम, 99% तक सत्य जानकारियाँ हैं। आप ये यहाँ पे कुछ लोगों के आकलन से बनाई गई मेरिट है, हालांकि मेरिट सरकारी नहीं है, फिर भी आपको सत्य मान करके इसे देखना है और आप ये मान चलिए कि ये मेरिट आपके लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है। मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट जानकारियाँ दे दूँ कि आप मेरे चैनल की सहायता से, मेरे प्यारे मित्रों, मैं आप मेरे YouTube channel study with Pradeep Shukla के माध्यम से हिंदी, विज्ञान, रीजनिंग की तैयारियां भली भांति कर सकते हैं। मैं आपको बता दूं कि उत्तर प्रदेश बीएड का फॉर्म जो कि नोटिफिकेशन फरवरी में आने वाला है, अप्रैल में पेपर होने वाला, तो उसकी भी कक्षाएं प्रारंभ हो चुकी हैं। आप यहां से अगर विज्ञान वर्ग के स्टूडेंट हैं तो आप तैयारियां कर सकते हैं। सामान्य ज्ञान का भी क्लास बहुत जल्द ही चलना शुरू हो जाएंगे। तो इस तरह से आप यहाँ से जुड़ सकते हैं, मेरे से जुड़िए, दोस्तों को जोड़िए और अपने तैयारी को सुलभ करिए। आपकी तैयारी, आपकी जीत हमारी ही जीत है। उसके बाद मैं बात करता हूँ इलाहाबाद हाई कोर्ट की, जो कि कट ऑफ कितना जा सकता है ग्रुप सी का। तो जनरल की मेरिट जो है वो छियासी से लेकर के नब्बे तक हो सकती है। ओबीसी की चौरासी से नवासी तक, हालांकि ओबीसी और जनरल की बराबर भी जाने की संभावना है। एससी स्टूडेंटों की अगर बात करें तो वो इक्यासी से लेकर के पचासी तक मान सकते हैं, चूँकि मेरिट कुछ बढ़ सकती है। आरक्षण का लोचा सब चल रहा है, जान ही रहे हैं आप लोग क्या क्या हो रहा है। इलाहाबाद हाई कोर्ट समूह सी का कट ऑफ अगर एसटी स्टूडेंटों की बात करें तो सेवन नाइन से एट टू हो सकता है और फीमेल की अगर बात करें तो एट टू से एट फाइव हो सकता है। फिजिकली हैंडीकैप्ड की अगर बात करें तो सेवन नाइन से एट टू तक मेरिट जाने की संभावना है। मेरे प्यारे मित्रों, मैं आप सभी को फिर से याद दिला देना चाहता हूं कि यह बोर्ड का कट ऑफ नहीं है, अतः यह कम और ज़्यादा हो सकता है। तो आप अपने तैयारी को सुलभ करिए और बोर्ड के कट ऑफ का और बोर्ड के रिजल्ट का इंतज़ार करिए। मैं आपको ये बता दूं कि ये जो एक है कुछ लोगों के राय मशवरे से बनाई गई कट ऑफ है, तो चंद लोगों में और बोर्ड के एग्ज़ाम के कट ऑफ में और रिजल्ट में बड़ा अंतर होता है। तो अगर आप ये मेरिट कम ऊपर होती तो मैं क्षमा चाहता हूँ और इसके लिए मैं किसी प्रकार से चैनल या मैं खुद जिम्मेदार नहीं हूँ। आपने मेरे साथ वक्त दिया, आप मेरे साथ जुड़े, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मैं फिर मिलूंगा नई नोटिफिकेशन के साथ, नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।